आकास भूमी न्योज राश्ट्रिय समाचार पत्रव वेब न्योज चैनल निडर पत्रकारिता की एक अनुखी जलक भदोही जिला पंचायत में बोड कमीटी की बैठक में अनुपस्तित अधिकारियों पर जिला पंचायत अध्यक्ष अनिरुद त्रिपाठी के तेवर सक्त एक दिन के वेतन पर लगाई रोक नहीं सुदरे तो सासन को लिखा जाएगा पत्र वीडियो देखकर आप खुद ही समझ जाएंगे आखिर जिला पंचायत सभागार में सही माइने में क्या हुआ भदोही जिला पंचायत सभागार में जिला पंचायत अध्यक्ष अनिरुद त्रिपाठी की अध्यक्षता में बोड की बैठक संपन हुई पंचायत अध्यक्ष अनिरुद त्रिपाठी ने कहा कि मैं सरल हूँ इसका मतलब या नहीं की अधिकारी अपनी मनमानी करेंगे जनता की समस्याओं से जो भी अधिकारी किनारा करेंगे उन्हें किसी भी कीमत पर बक्षा नहीं जाएगा जिला पंचायत अध्यक्ष अनिरुद त्रिपाठी ने कहा कि कई अधिकारी ऐसे हैं जो विभागी कारियों में इसी तरह की लापरवाही अक्सर करते हैं उन्हें कहा कि यदि इसी तरह की विभागी लापरवाही जारी रही तो कहीं ना कहीं हम कठोर कारवाई करने के लिए बाध्य होंगे जिला पंचायत अध्यक्ष अनिरुद त्रिपाठी की अध्यक्षता में आयोजित बैठक में फिकास कारियों से सम्मंधित कई महत्वपूर बिंदू पर चर्चा हुई जिला पंचायत अध्यक्ष ने बताया कि 10 अधिकारी ऐसे हैं जो बैठक में नहीं पहुचे ऐसे वे सर्वसम्मति से अनुपसित अधिकारियों के एक दिन के वेतन रोकने का प्रस्ताव पारित किया गया है उन्होंने इस मौके पर कहा कि जनपद स्तरिय अधिकारी स्वयम बैठक में भाग लें अपने प्रतिनिधियों को न भेजें अधिकारियों के बैठक में न पहुचने से तमाम महत्वपूर कारे प्रभावित होते हैं इसके साथ ही कई कारेयों के गुणवत्ता परक न पाये जाने पर भी बोर्ड कमीटी ने नाराजगी जताई उन्होंने कहा कि गुणवत्ता परक कारेयों से जनता के बीच हमारी विश्वसनियता साबित होती है ऐसे में कई अधिकारी ऐसे हैं जो हमारी चवी को बदनाम करने पर तुले हुए हैं ऐसे अधिकारीों के खिलाब भी सर्वसमत्री से कारवाई का प्रस्ताओ बारित किया जाएगा जनपत भदुही से सुरेश कुमार मिस्रा के साथ दीपक कुमार मिस्रा की रिपोर्ट जन निगब के सिस्ति्य द्रेक्विवाग के इसेँ पीड़ी पीड़ी सायब ते बहुत से जनपतिमी दिविय आये थे मन्नी पुर्विधायक रभिनात्र पाथी जी भधोही के वह भी बैठक में थे और मैं सभी सम्मानिस जिला पंचाइट सदस्ट गण थे तो यह लोग रते ही नहीं है तो यह लोग जिला पंचाइट की बैठक से मजाग बना लिये थे इसलिए आज यह प्रस्ताव रखा गया सब्सक्राइब करें तथा घंटी का बटन अवस्चे दबाएं ताकि सभी वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे।